कक्षा 10 विषय गणित अध्याय थ्री। आज के होमवर्क के आपको पांच क्वेश्चन दिए गए हैं, तो आइए इस वीडियो के द्वारा हम पांचों क्वेश्चनों को देख लेते हैं। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें ताकि प्रत्येक क्वेश्चन आपको आसानी से समझ में आए। अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपको यहाँ पर दिया गया है, यदि dvighat bahupad के शून्यक अल्फा व बीटा हो तो dvighat bahupad की समीकरण हमें यहाँ पर लिखनी है। तो यहाँ पर देखिए, बहुपद की समीकरण जो होती है dvighat bahupad की समीकरण, उसका रूप ये होता है वैसे तो a x square plus b x plus c, जहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है ए और एक्स का गुणांक होता है बी और सी क्या होता है अचर पद होता है। लेकिन यहाँ पर हमें शून्यक दे रखे हैं, शून्यकों से हमें समीकरण बनानी है। तो अल्फा और बीटा यहाँ पर दो शून्यक हैं, इनसे हमें समीकरण बनानी है। तो समीकरण कैसे बनती है, इसका सूत्र होता है एक्स स्क्वायर फिर माइनस ब्रैकेट में आएगा शून्यकों का योग गुणा में आएगा एक्स और लास्ट में आएगा शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल। ये इसकी समीकरण होती है। इसको समीकरण के रूप में हम लिखेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस ब्रैकेट में आता है शून्यकों का योग, शून्य क्या है यहाँ पर अल्फा और बीटा है तो अल्फा और बीटा को हम जोड़ देंगे, तो alpha plus beta into x और प्लस शून्यकों का गुणनफल तो अल्फा बीटा। ये द्विघात समीकरण बन गई। तो मूलों से द्विघात समीकरण बनाने का तरीका ये होता है, एक्स स्क्वायर माइनस ब्रैकेट में शून्यकों का योग गुणा एक्स और प्लस शून्यकों का गुणनफल। संख्या दो यहाँ पर दिया गया आपको, निम्न dvighat bahupad के शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा तथा अल्फा इंटू बीटा का मान ज्ञात कीजिए। जहाँ पर समीकरण दे रखी है आपको तीन x square minus x minus चार, तो हमें सबसे पहले क्या निकालना है, अल्फा प्लस बीटा निकालना है, यानी शून्यकों का योग निकालना है। तो ये हो गया शून्यकों का योग, और शून्यकों का योग का सूत्र क्या होता है, माइनस का बी बटा ए, जहाँ पर बी क्या है एक्स का गुणांक होता है और ए क्या होता है एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है। तो यहाँ पर माइनस तो ये आ गया, फिर हम एक्स का गुणांक देखते हैं तो एक्स यहाँ पर है, इसका गुणांक क्या है, इसके साथ माइनस है तो माइनस रहेगा और यहाँ पर कुछ नहीं है तो हम एक लगा सकते हैं। तो एक्स का गुणांक क्या आ गया, ये माइनस तो यहाँ पर आ गया और ये माइनस एक, और एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, ये तीन आ गया। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो गया यहाँ पर बट्टा में तीन, माइनस माइनस होके क्या हो जाएगा प्लस, तो क्या आ गया एक बट्टा तीन। तो शून्यकों का योग कितना आया एक बट्टा तीन। इसी प्रकार हमें शून्यकों का गुणनफल निकालना है, तो शून्यकों का गुणनफल का सूत्र क्या होता है सी बट्टा ए, सी क्या होता है लास्ट वाला पद जिसको अचर पद बोलते हैं, और ए क्या है एक्स स्क्वायर का गुणांक है ही, तो सी क्या होता है अचर पद और ए क्या होता है बट्टा एक्स स्क्वायर का गुणांक, अचर पद है यहाँ पर माइनस चार और एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है तीन, तो अल्फा गुणा बीटा यानी शून्यकों का गुणनफल कितना आ जाएगा माइनस चार बटा तीन। अब हम देखते हैं दूसरी समीकरण।
दूसरी समीकरण दी गई है एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस। तो हमें पहले मूलों का योग निकालना है, यानी शून्यकों का योग निकालना है। तो योग का तो सूत्र वही रहेगा, माइनस का बी बटा ए। बी क्या होता है यहाँ पर अभी बताया मैंने आपको, एक्स का गुणांक होता है, जबकि इस समीकरण में एक्स तो दे नहीं रखा है, सीधा एक्स स्क्वायर है और ये अचर पद है, तो यहाँ पर एक्स है नहीं, तो एक्स का गुणांक क्या हो जाएगा, जीरो। और ए क्या होता है, एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पर क्या है, कुछ नहीं है, तो वहाँ पर हम एक मान सकते हैं। तो जीरो बटा एक, और जीरो में एक का भाग देंगे तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा। तो अल्फा प्लस बीटा का मान कितना आ गया, जीरो आ गया। अल्फा इंटू बीटा यानी शून्यकों का गुणनफल, इसका सूत्र क्या होता है, सी बटा ए। सी कितना है यहाँ पर अचर पद, ट्वेंटी फाइव माइनस का ट्वेंटी फाइव है, तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस का ट्वेंटी फाइव और ए का मान कितना है एक, तो बट्टा में एक, तो मूलों का गुणनफल कितना आ गया, माइनस का ट्वेंटी फाइव बटा एक, तो अल्फा इंटू बीटा बराबर कितना हो गया, माइनस का पच्चीस। देखिए प्रश्न संख्या तीन, प्रश्न संख्या तीन यहाँ पर दी गई है, dvighat bahupad ज्ञात करो जिसके शून्य चार तथा माइनस चार हैं। तो यहाँ पर शून्य एक शून्य का हम अल्फा ले लेते हैं, तो अल्फा बराबर तो कितना ले लेते हैं हम चार, और एक ले लेते हैं बीटा बराबर कितना हो गया माइनस चार। तो हमें यहाँ से द्विघात समीकरण बनानी है, तो सबसे पहले हम लिखेंगे अल्फा प्लस बीटा, यानी दोनों को जोड़ना है। तो वैसे तो सूत्र क्या होता है इसका माइनस बी बटा ए, लेकिन यहाँ पर दोनों का हमें मान दे रखा है तो हम दोनों को जोड़ देते हैं। तो चार प्लस माइनस चार जोड़ेंगे तो कितना आएगा, प्लस और माइनस क्या हो गया, माइनस हो गया, चार माइनस चार बराबर कितना आ गया जीरो। और अल्फा गुणा बीटा कर देते हैं, तो ये क्या हो गया चार गुणा माइनस चार, तो कितना आ गया माइनस का सोलह, यानी मूलों का योग तो कितना आ रहा है जीरो आ रहा है, और मूलों का गुणनफल कितना आ रहा है माइनस का सोलह आ रहा है। तो अभी हमने पहले क्वेश्चन में देखा था कि मूलों का योग भी दिया हुआ है और मूलों का गुणनफल भी दिया हुआ है, तो हमें द्विघात समीकरण बनाकर हम कैसे लिखते हैं, तो उसका सूत्र होता है एक्स स्क्वायर माइनस ब्रैकेट में आता है शून्य को का योग यहाँ पर x और फिर क्या आता है शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणा। तो यहाँ पर हम देखें तो एक्स स्क्वायर माइनस शून्यकों का योग कितना है जीरो है, तो हम लिखेंगे जीरो इंटू एक्स और प्लस शून्य का गुणनफल कितना है माइनस का सोलह, तो माइनस का सोलह। तो हम यहाँ पर समीकरण क्या लिख देंगे एक्स स्क्वायर, जीरो का एक्स से गुणा करेंगे तो क्या आएगा जीरो आएगा, तो जीरो लिखने की आवश्यकता नहीं है, और ये प्लस और माइनस टकरा क्या हो जाएंगे माइनस, तो एक्स स्क्वायर माइनस सोलह, ये हमारी समीकरण आ जाएगी द्विघात समीकरण। इसके बाद में चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number four, question number four यहाँ पर दिया गया है dvighat bahupad ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों का योग व गुणनफल क्रमशः चार व माइनस चार है। यहाँ पर हमें योग जो दे रखा है अल्फा प्लस बीटा जो दिया हुआ है, अल्फा प्लस बीटा ये तो कितना दिया हुआ है चार दिया हुआ है, और अल्फा इंटू बीटा जो है वो दिया हुआ है माइनस चार दिया हुआ है। तो इनसे हमें द्विघात समीकरण बनानी है, जैसा हमने पहले क्वेश्चन में किया था।
क्या होती है, एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पर क्या आता है, शून्यकों का योग, शून्यकों का योग यहाँ पर गुणा में एक्स और प्लस लास्ट में क्या आता है, शून्यकों का गुणा। ये द्विघात समीकरण होती है जब शून्यकों का योग और गुणनफल हमें दिया जाता है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस शून्यकों का योग, योग कितना है यहाँ पर चार है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम चार गुणा में क्या है एक्स, तो चार एक्स और प्लस शून्यकों का गुणनफल, गुणनफल कितना दिया हुआ है माइनस चार है, तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे माइनस का चार। इसको हम सही करके लिखेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस और माइनस टकराएंगे तो क्या आएगा, माइनस आएगा, तो ये हो जाएगा चार। तो ये हमारी द्विघात समीकरण हो गई। इसके बाद में चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर पाँच के ऊपर। क्वेश्चन नंबर पाँच यहाँ पर आपको दिया गया है, यदि dvighat bahupad एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस के के शून्यकों के वर्गों का योग चालीस हो तो के का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमें समीकरण दी गई है एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस के। यहाँ पर हम शून्यकों का योग देखें यानी अल्फा प्लस बीटा देखें तो क्या होता है अल्फा प्लस बीटा का सूत्र माइनस का बी बटा ए, जहाँ पर बी क्या है एक्स का गुणांक है, तो माइनस और एक्स का गुणांक कितना है यहाँ पर माइनस का आठ है, तो हम क्या लिखेंगे माइनस का आठ और बट्टा ए क्या होता है एक्स स्क्वायर का गुणांक, यहाँ पर कुछ नहीं है तो हम लिखेंगे एक, तो माइनस माइनस कितना प्लस हो गया तो ये आ गया आठ, यानी शून्यकों का योग कितना आ रहा है आठ आ रहा है। और शून्यकों का गुणा क्या होता है सी बटा ए, सी कितना यहाँ पर के है तो के बटा एक, तो कितना आएगा के आएगा। तो ये तो हमारा आ गया अल्फा प्लस बीटा का मान आठ आ गया और अल्फा इंटू बीटा का मान कितना है के। अब हमें आगे प्रश्न में कंडीशन क्या दी गई है कि शून्यकों के वर्गों का योग चालीस है, वर्गों का योग, तो हम यहाँ पर लिखते हैं ये शून्य का अल्फा और बीटा, तो इनके वर्गों का योग कितना है चालीस है, तो हम लिखेंगे alpha square plus beta square बराबर कितना दे रखा है चालीस, यहाँ पर लिख सकते हैं हम दिया हुआ। अब हमें क्या निकालना है, इनका के का मान निकालना है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे अल्फा प्लस बीटा का स्क्वायर ब्रैकेट में, इसका सूत्र क्या होता है alpha square plus beta square plus two alpha beta. देखिए अब अल्फा प्लस बीटा का स्क्वायर यानी अल्फा प्लस बीटा का मान कितना है आठ है, यहाँ पर देखिए अल्फा प्लस बीटा का मान कितना है आठ है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे आठ का स्क्वायर बराबर alpha square plus beta square, ये वाला ये मान कितना दिया हुआ है हमें चालीस दिया हुआ है, तो इन दोनों की जगह लिख देंगे चालीस लिख देंगे प्लस दो और अल्फा गुणा बीटा का मान कितना है यहाँ पर अल्फा गुणा बीटा का मान कितना आया था के आया था, तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे के लिख देंगे। This implies आठ का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा चौंसठ बराबर चालीस प्लस दो के। चालीस यहाँ पर प्लस का है, दूसरी साइड में लाएंगे तो माइनस का, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा चौंसठ माइनस चालीस बराबर दो के, घटाएंगे तो कितना बचेगा चौबीस बराबर दो के। दो यहाँ पर गुना में है, दूसरी साइड में लाएंगे तो किस में आएगा, भाग में आएगा। तो हम क्या लिखेंगे के बराबर ट्वेंटी फोर बाई टू, भाग देने पर कितना आएगा बारह, तो के का मान कितना आ गया बारह। तो आज के होमवर्क के ये पांच क्वेश्चन थे, इस तरीके से आपको ये पांचों क्वेश्चन करने हैं। धन्यवाद।